देश में बीते 24 घंटे में कोविट के 11,738 नए मामले मिले हैं जबके 29 लोगों की मौत हो गई वही एक्टिव केस की संख्या 1,32,566 है बीते दिन 14,344 लोग रिकवर हुए इसके एक दिन पहले 14,352 केस मिले थे और 23 लोगों की मौत हुई थी बीते दिन महाराश्ट में सबसे ज़ादा यानि की 1,849 केस मिले थे वही 24 घंटे में ये आकड़ा घटकर 830 हो गया हिमाचल में 100 वार को कोविट से 3 लोगों की मौत हो गई इसके साथ ही चार राज उत्राखंड, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान और मेगाले में पॉजिटिव रेट 16% के पार पहुच गया है आपको बता दे कि देश में कोविट महामारी की सुवा से अब तक 44,47,710 संक्रमित मिल चुके हैं जब कि 5,29,89 लोगों की मौत हो चुकी है वही कोविट से ठीक हुए मरीजों की संख्या बढ़कर 4,33,42,456 पहुच गई है आपको बता दे कि भारत का कोरोना वैक्सिनेशन कब्रेज 24,25 करोड से अधिक हो गया है ब्यूरे रिकोर्ट, आई पियन